यह देखी दोस्तों उसकी हाइट और लेन देखी बकरी की पलाई का भी जो है उनका बताएंगे आम लोग आपको आप उस साइड में पूरा नीपियर जो रहता है यैसे बकरों का सबसे पसंदीदा फीड है उसका रिजल्ड भी अच्छा रहता है उस फीड का पूरे लॉट में सबसे अच्छी बकरी कुण से लगी आपको इतने पूर आपने जो आप देख रहे हो केज उसमें पूरे बन्नूर वगेरे बरबरे सब कुछ है इनके बाद हर नसल की प्रिड मिल जाएगे आपको अस्सलाम अलेकुम दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल से जिसका नाम है ताज उगट फाम नासिक दोस्तों जिस दोस्तों आज हम है नासिक में एक बहुत बड़े गोट फाम पर जो इसके ओनर है आजीम खान वो थोड़े काम में मस्चुरूफ थे इसलिए वो वीडियो में याप आ रहे हम आपको ओवर आल एक वीडियो दिखाते है उनके जानवरों की जो सेलिके लिए है इसकी दोस्तों चेहीं अब देख सकते हो मेवाती फीमेल है है सोजात जेपी हंसा है इनका ट्रेडिंग के साथ साथ बलाई का भी माशाललह बहुत अच्छा काम है आप देख सकते हो इनका फार्म का एक बकरा और बहुत सारे बकरे हैं इन में पतीरा हाई पैड जो केज में है उस साइड में उस साइड का भी जो वीडियो है हम लोग शूट करेंगे इसके बाद अब एक ओवरॉल वीडियो में आपको सारे इनके सेलिंग वाले जो जानवर है वह हम लोग दिखा रहे आपको इसमें से जो कुछ जानवर बच्चों के साथ भी है और बहुत सारी बकरिया इसके अंदर प्रेग्नेट भी है कोई भाई इसमें इंट्रेस्टेड होंगा तो आप आजीम भाई से बात करें आजीम भाई का नंबर हम लोग आपको दे देंगे स्क्रीन पर माशाला आप देख सकते हो इनका जो पलाई का कॉंसेप्ट है माशाला बहुत अच्छा है पलाई के बारे में भी हम लोग आपको डिटिल्स के साथ ने पूरा बताएंगे एक एक जानवर बताएंगे इनके पास में जो पलाई पर है बहुत दूर दूर से इनके पास पलाई पर जानवर आते हैं जैसे भूपाल वगेरे इसमें से अपको दो दाथ, चार दाथ, छे दाथ, सारी बकरिया अवेलिबल मिल जाएगी हमारे अम्मी भी साथ में आये है हमारे अगले वीडियो में आजीम भाई के साथ में हम शूट करेंगे इनका पलाई के बारे में भी बात करेंगे और सेलिंग के जानवर है इनके उसकी भी डिटिल्स वगेरे आपको अच्छे से एक एक जानवर शो करके डिटेल्स के साथ में आपको बताएंगे और प्राइस भी बताएंगे आपको इस वीडियो में सिर्फ इनके फार्म का जो टूर है बाहर से वो करवा रहे हैं हम लोग आगे के जो वीडियो आएगी उसमें आपको पलाई का और एक एक बकरी का डिटेल्स वगरा सब देंगे बने रही है हमारे चैनल के साथ आएए थोड़ी बात थोड़ी बहुत हम इसे बात करते हैं हम में कैसे लगए आपको जानवर पूरी लॉट में सबसे अच्छी बकरी कुंजी लाई आपको इतने पूरी लॉट में यह वली इसकी बहुत अच्छी है हाइट लेंद बहुत अच्छी है पर दूद भी अच्छी है इसको वीडियो में है पर वीडियो में इतना समझ में नहीं आती सामने सामने एकदम अब ख़ड़रो उसके बाज़े में हमी यह देखी दोस्तों उसकी हाइट और लेंद देखी बकरी की जिस किसी भाई को आकर देखना है तो अप नासिक आ सकते हैं नासिक में द्वारका जो सर्कल है द्वारका सर्कल वहाँ से आठ किलोमेटर छे-साथ किलोमेटर पर है इनका फाम और रोड पर ही है हाईवी रोड पर मेंन देख सकते हो इनका कॉलिटी इनका रिजल्ट पलाई का इस सामने जो आप देख रहे हो केज उसमें पूरे बन्नूर वगेरे बरबरे सब कुछ है इनके बाद हर नसल की प्रीड मिल जाएगे आपको विलाइती है यह बच्चों के लिए केज का सिस्टम बना है उन्हें यहापे जैसे कोई बकरी वगेरे रहती है इनके पास फालाई के लिए या इनके फाम की तो बच्चे वगेरे को केज में रखते है यहापे वो यह पूरा सिस्टम है है हैलोजन वगेरे लगे है गर्मा आठ ये लिए इनका जो फीड कॉंसेप्ट जो है इनका फीड भी माशालला बहुत अच्छा है इनका पुरा शौक बताएंगे आपको और थोड़ी सी शौट में इंटर्व्यू भी लेंगे इनका अजीम भाई का कितने साल से काम कर रहे हैं क्या कर रहे हैं अब देख सकते हो आसपास में पुरा खेत है अब उस साइड में पुरा निपियर जो रहता है जैसे बक्रो का सबसे पसंदीदा फीड है उसका रिजल्ड भी अच्छा रहता है उस फीड का पुरा खेत में लगा है उन्होंने बक्र पूरा विलेती घास का काम चल रहा है इसलिए वो थोड़ा टाइम लगेगा उनको आने के लिए उनके साथ दिए वीडियो बताएंगे आपको बाकि आप जानवर देख लें इस वीडियो में और इसके बाद जो वीडियो आईगी उसके अंदर आपको पूरा एक शो करेंगे अच्छे से डिटेल्स के साथ लोड है खाली है कितने दाथ पर है सब कुछ बताएंगे आपको आने वाले अगले वीडियो में और पलाई का भी जो है उनका बताएंगे आम लोग आपको अब देख सकते हो ये पूर में खड़रेता है इसके वाज़ी में इसरे से घड़रो इसरे से घड़रा न उसके साइड में कि नि बारता नी हो देखो इदर दोस्तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंटे बॉक्स में जरूर बताए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर गुड़ बाई अला आफिस लगले पुड़र बाई अला आपसे लगा हैं तक कियर देक लाई निए घूत्या आपसे लगले वाले इगा हैं आपस। झाल झाल